किसी ने सोचा था कि एक इंसान का प्यार मेरी पूरी जिंदगी बदल देगा, और वो इंसान है Sangeet राय, मेरे पति। उनके प्यार के एहसास ने मुझे बदल दिया है, बिल्कुल बदल दिया है।
उस प्यार पर मेरा हक था Jamuna, उस एहसास पर मेरा हक था। तूने मेरा हक मुझसे छीन लिया। वो दुख, वो तकलीफ, वो नफरत मैं अभी तक नहीं भूल पाई हूँ। देखना Jamuna, देखना तुम, जब ये प्यार नफरत में बदल जाएगा ना, तब ये Sangeet राय, ये Sangeet राय खुद तुम्हें निकाल देगा, धक्के मार के निकाल देगा।
कभी नहीं आर्या, ऐसा कभी नहीं होगा, ऐसा दिन कभी आएगा ही नहीं। आर्या, तुमने कभी बादल और बारिश को अलग किया है क्या? मतलब कोई भी कर सकता है क्या? नहीं कर सकता। इंद्रधनुष के सात रंग, उन्हें अलग किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता। बिल्कुल वैसे ही Sangeet राय से Jamuna ढोली को कभी अलग नहीं किया जा सकता, कभी भी नहीं। वैसे भी तुम ये नहीं समझ पाओगी। ये सब समझने के लिए सच में प्यार करना पड़ता है। प्यार करना आना चाहिए। अब तुम जाओ, अपना काम करो, अपने कमरे में जाओ, मुझे अभी प्रैक्टिस करना है, ठीक है? हम्म?
म्यूजिक कंपोज करेगी एक ढोली की बेटी, बेवकूफ कहीं की। हाँ।
ये आर्या कभी नहीं बदलेगी, कभी भी नहीं। गीत ने सही कहा था, आर्या इस घर में किसी मकसद से ही आई है। अगर सच में किसी मकसद से आई है तो फिर ये किसको नुकसान पहुंचाना चाहती है? फिर से क्या कर सकती है ये? कैसे नुकसान पहुंचाएगी?
तो फिर राय परिवार की बहू डर रही है क्या इस ढोल की लड़ाई से?
नहीं, Jamuna राय किसी से नहीं डरती। तुम इस घर की मेहमान हो, अन्नपूर्णा पूजा के दिन आई हो, तो भगवान का प्रसाद लो और जाओ। लेकिन जाने से पहले भगवान से प्रार्थना करके जाना कि इस रियलिटी शो के मेगा फाइनल में Jamuna राय से तुम्हारा आमना सामना ना हो जाए।
ये यहां अंदर कैसे आई? इसे अंदर किसने आने दिया? रॉकी, मैंने कहा था ना मेरी इजाजत के बगैर यहां कोई नहीं आने पाए। सिक्योरिटी, सिक्योरिटी इसे अभी के अभी यहां से बाहर निकालो।
इस घर की नींव हिलाकर रख दूंगी।
तुम कुछ नहीं कर पाओगी, कुछ भी नहीं। इसलिए इतनी बड़ी बड़ी बातें मत करो। पहले प्रतियोगिता जीत कर दिखाओ, उसके बाद बात करेंगे।
और घर की बेटियों के साथ आप लोग।
अब बस करो।
चुप हो जाओ। अब एक और शब्द कहा ना तो दरबान को बुलाकर तुम्हें इस घर से बाहर निकलवा दूंगा। Mind it. निकल जाओ, निकल जाओ यहां से, जाओ।
आर्या,
पॉपुलर वोट्स और जजेस चॉइस के हिसाब से इस कंपटीशन का चैंपियन है, उस चैंपियन का नाम है Jamuna राय।
मेरे कटे हुए जख्मों पर नमक छिड़कने आए हैं केदार राय।
नहीं, तुम्हारी भूल का एहसास दिलाने आया हूं। आज तुम हार गई हो, तुम्हें ये याद दिलाने आया हूं। और हां, अपना ये सिर हमेशा मेरे सामने झुका के रखना और मेरी आंखों से आंखें मिलाकर बात मत करना। सिर्फ चौबीस घंटे के अंदर तुम ये कोलकाता शहर छोड़कर चली जाओ।
आप यहाँ?
हाँ मैं।
आप यहाँ क्यों आए हैं? क्यों आए हैं? आप जिसके गुरु हैं वो तो अब चैंपियन हो चुकी है, तो उसके पांव जमीन पर टिक नहीं रहे हैं, है ना? उसकी तो म्यूजिक रिलीज होने वाली है, वो म्यूजिक कंपोज करेगी। वो तो अभी अभी हवा में उड़ रही है, है ना?
नहीं, Jamuna ऐसी लड़की है ही नहीं। वो सबका आदर करती है। उसके पांव हमेशा जमीन पर ही रहते हैं क्योंकि वो जमीन से ही जुड़ी हुई है। खैर छोड़ो, मैं तुम्हारे साथ Jamuna के बारे में बात करने नहीं आया। मैं तुम्हें यहां कुछ देने आया हूं।
क्या देने आए हैं आप मुझे? भला आप मुझे क्यों कुछ देंगे? क्या देना चाहते हैं आप मुझे, बोलिए।
ये लो।
क्या है ये?
पता नहीं, खोल के देख लो।
आप मुझे ये पैकेट दे रहे हैं और आपको ही नहीं पता इसमें क्या है। आप मेरे साथ मजाक कर रहे हैं।
देखो, मैं तुम्हारे साथ कोई मजाक नहीं कर रहा। ये मैं तुम्हें नहीं दे रहा हूं, किसी ने मुझे ये दिया है तुम्हें देने के लिए।
किसी और ने? किसने दिया है? किसने भेजा है ये?
मैं नहीं जानता उसके साथ तुम्हारा क्या रिश्ता है और इस रिश्ते में इतनी कड़वाहट क्यों है, इतनी परेशानियां, इतना मनमुटाव जो कड़वाहट की सारी हदें पार कर चुका है। मतलब
बेकार की बातें ना करके बताइए किसने भेजा है।
केदार राय की पत्नी अनुराधा राय ने।
क्या कह रहे हैं आप? किसने भेजा है?
अनुराधा राय।
अनुराधा राय। अनुराधा राय ने आपके हाथ में ये पैकेट भेजा है। हाँ, क्या है इस पैकेट में? क्या है इस पैकेट में? क्या है ये? क्या है ये सब? ये सब उन्होंने क्यों भेजा है? क्यों भेजा है?
ये सब मुझे नहीं पता है, तुम खुद पूछ लो।
आप कौन हैं? आप कौन हैं? अनुराधा राय की हिम्मत कैसे हुई आपके हाथ ये सब भेजने की? मेरे लिए? आप कौन हैं? आपका क्या रिश्ता है अनुराधा राय से? क्या रिश्ता है आप दोनों के बीच?
तानिया, तुम मेरी बेटी की जैसी हो।
नहीं, नहीं, जो उस Jamuna का भला चाहते हैं उससे मेरा कोई रिश्ता नहीं। उस केदार राय और अनुराधा का जिससे रिश्ता है वो मेरे कुछ नहीं लगते। वो लोग मेरे अपने नहीं हैं, आप भी नहीं। आप मेरे कोई नहीं हैं। Get out, get out I say. निकल जाइए मेरे घर से, चले जाइए आप मेरे घर से, चले जाइए मेरे घर से।
देखो तानिया, तुम बेकार में गुस्सा कर रही हो।
आप नहीं जानते। आपको पता है अनुराधा राय कौन है? आपको पता है केदार राय कौन है? बर्बाद कर दूंगी, बर्बाद कर दूंगी मैं उन लोगों को, बर्बाद कर दूंगी।
तुम शांत हो जाओ, गुस्सा मत करो। सुनो,
रहने दीजिए, आप मुझे आप मुझे ज्ञान मत दीजिए। आपकी बातें मुझे कड़वी लग रही है, कड़वी। रिद्धिमान चटर्जी, गेट आउट। चले जाइए प्लीज, चले जाइए यहां से।
देखो तुम मेरा अपमान कर रही हो। मैं तो कुछ देने आया था बस।
नहीं देने आए हैं आप। आपके आपके हाथों से ये सब भेजकर उस औरत ने मेरा अपमान किया है। आपको कुछ पता भी है इस साड़ी के बारे में? कुछ जानते हैं इसके बारे में आप? जानते भी हैं?
ये सब क्या कर रही हो तुम? तुम पागल हो गई हो क्या?
हाँ हाँ, मैं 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 पागल हो गई हूँ। ये साड़ी मैं जला दूंगी। ये साड़ी, ये गहने, ये सब जला दूंगी, जला दूंगी, जला दूंगी।
अरे अरे ये सब तुम क्या कर रही हो? हाथ जोड़ता हूं प्लीज, ये सब मत करो प्लीज। देखो मुझे नहीं पता कि तुम दोनों के बीच में क्या रिश्ता है, लेकिन अनुराधा एक बहुत ही अच्छी औरत है। उसकी सोच, उसका मन, दोनों ही बहुत ही अच्छे हैं। इसलिए मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूं, प्लीज मेरे सामने तुम उनका अपमान मत करो।
क्यों? उससे आपका क्या रिश्ता है?
कोई रिश्ता होना जरूरी है क्या? कोई रिश्ता ना भी हो तो भी इंसानियत का रिश्ता है। एक दिन तुम्हें यह जरूर समझ में आएगा।
रुकिए, रुकिए,
कहो कि अनुराधा राय आई है।
अनुराधा राय, चले जाने को कहो, चले जाने को कहो, उन्हें तुरंत चले जाने को कहो। कहो नहीं मिलना मुझे।
सुनो, उसे कहो एक बार मुझसे मिल ले।
कहा ना नहीं मिलना मुझे। इनका अहंकार, इनका ईगो सब तोड़ कर रख दूंगी मैं।
आप, आप रुकिए, आप अंदर नहीं जा सकती।
देखो, मेरा उससे बात करना बहुत जरूरी है, वो गलत समझ रही है।
आप अंदर नहीं जा सकती। देखिए मैं कुछ नहीं कर सकती, आप प्लीज प्लीज जाइए।
प्लीज मुझे जाने दो, प्लीज अंदर जाने दो मुझे।
जाइए यहाँ से प्लीज, बात मानिए, जाइए यहाँ से प्लीज, चली जाइए, चली जाइए प्लीज, प्लीज मैं आपको अंदर नहीं आने दे सकती।
मेरा जाना बहुत जरूरी है, मेरा उससे बात करना बहुत जरूरी है। प्लीज रुक जाओ, प्लीज दरवाजा खोलो, मुझे उससे बात करनी है।
प्लीज आप जाइए।
प्लीज दरवाजा खोलो, मुझे उससे बात करनी है, मेरा बात करना बहुत जरूरी है।
अब माँ, आपका फोन बज रहा है।
मैं पूजा कर रही हूँ, तुम फोन रिसीव कर लो।
अच्छा। हेलो,
आपकी इतनी हिम्मत कैसे हुई? आपकी हिम्मत कैसे हुई मुझे ये बनारसी साड़ी और गहने भेजने की? हाँ, पुराने जख्म कुरेद रही हैं आप, पुराने जख्म कुरेदना चाहती हैं आप। क्यों भेजा है, क्यों भेजा है ये सब?
कौन सी साड़ी, कौन से गहने?
कौन,
मैं Jamuna बोल रही हूँ। अब तुम किस साड़ी की बात कर रही हो? कौन से गहनों की बात कर रही हो?
कौन सी साड़ी, कौन से गहने? को,
मेरे गहने कहाँ हैं? कहाँ गए मेरे गहने? वो गहने जो तुमने मुझे दिए थे, कहाँ हैं वो?
मुझे नहीं पता आर्या।
तू जानती नहीं है मतलब? तू जानती नहीं है इसका क्या मतलब है? तेरी तो नजर थी उन गहनों पर, पक्का तूने ही चुराए होंगे। बता कहाँ रखे हैं?
आर्या, जबान संभाल कर बात करो, मैं फोन पर बात कर रही हूँ।
तो तो क्या हुआ? हाँ, सबको पता चलना चाहिए कि तुम एक चोर हो। खुद को महान साबित करने के लिए मुझे सबके सामने वो गहने दिए थे ना। महान बनना था तुम्हें, सबके सामने बड़ा बनना था, है ना?
क्या कर रही हैं आप Jamuna भाभी? प्लीज प्लीज जज्बातों में बहकर ऐसा कोई डिसीजन मत लो, वो यही चाहती है।
गीत, भावनाओं के अलावा जिंदगी में और क्या है बताओ? उनकी तरफ देखो तो, मेरे लिए सिर झुकाकर खड़े हैं, एक हार के लिए नहीं। गीत, मैं इनका सिर कभी किसी वजह से झुकने नहीं दूंगी, और एक लोभी लड़की के लिए तो बिल्कुल भी नहीं। ये उसके सामने नहीं झुकेंगे, कभी अपना सिर नहीं झुकाएंगे। आर्या, तुम खुश हो ना? ये हार मैंने तुम्हें दान दे दिया।
तूने मेरी अलमारी से गहने निकाले और तूने ही चोरी किए हैं।
आर्या, मैं तुम्हें फिर से समझा रही हूँ, तुम मुझसे ठीक से बात किया करो, मुझसे इज्जत से बात किया करो।
नहीं करूंगी। तूने चोरी की है और तू एक चोर है, चोर चोर चोर।
आर्या,
Jamuna,
जाओ यहाँ से, अभी इसी वक्त चली जाओ, दोबारा यहाँ मत आना। मैं तुम्हारे कमरे में नहीं जाती, और चोरी करना तो दूर की बात है। और एक बात ध्यान से सुनती जाओ कि जो चीज मैं दान कर देती हूँ वो चीज मैं कभी वापस नहीं लेती, कभी भी नहीं।
जाओ यहाँ से, जाओ यहाँ से, चली जाओ।
तुझे तो मैं देख लूंगी Jamuna, तुझे तो मैं देख लूंगी।
मैं समझ गई तानिया, तुम कौन से गहनों की बात कर रही हो ये मैं समझ गई।
बिना देखे बिना सुने समझ गई कौन से गहने।
हम्म, मैं समझ गई, क्योंकि वो गहने कभी मैं पहना करती थी और उसके बाद वही गहने मैंने, पर वो तो राय परिवार की संपत्ति है, वो गहने तुम्हारे पास कैसे पहुंच गए? अच्छा तानिया, वो साड़ी क्या लाल रंग की है?
हम्म, हाँ, पर तुम्हें कैसे पता?
मेरी चीजें और मुझे ही नहीं पता होंगी, पर मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही, वो साड़ी, वो गहने तुम्हें किसने दे दिए? तुम्हारे पास कैसे पहुंचे?
मैं नहीं जानती तुम्हारा मन कैसे शांत होगा। अगर ये सब लेकर तुम्हारी नफरत थोड़ी कम होती हो, नाराजगी थोड़ी कम होती हो, इसलिए भेज रही हूं। खुश रहो।
नहीं, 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 नहीं। नहीं, नहीं, नहीं।
मेरी साड़ी, मेरे गहने, सब कुछ माँ ने रितिमान अंकल के हाथों उस तानिया को भेज दिया।
हेलो, कौन?
हेलो, मैं Jamuna बोल रही हूँ। रितिमान अंकल सुनिए, मेरी सासू माँ ने आपके हाथों साड़ी और गहने तानिया को भिजवाए हैं ना?
अब वो दरअसल Jamuna, वो दरअसल बात यह है कि
मुझे सच सच बताइए, बताइए ना, साड़ी और गहने मेरी सासू माँ ने आपके हाथों तानिया को भिजवाए हैं? बताइए ना अंकल, प्लीज सच क्या है बताइए।
Jamuna देखो, तुम अपनी सासू माँ को बिल्कुल गलत मत समझना। अनुराधा बहुत अच्छी है। और सुनो, हेलो हेलो,
कुछ कहना है?
नहीं नहीं, कुछ नहीं कहना है, बस आपको देख रही थी। आप कितने प्यार से भगवान की सेवा कर रही हैं।
ये हमारे कुल देवता है ना, इसलिए दो वक्त पूजा करनी होती है। हर रोज तो पूजा होती ही है, इसके अलावा जो विशेष दिन होते हैं विशेष पूजा होती है। पता है कौन कौन सी पूजा होती है घर पर? दुर्गा पूजा, अन्नपूर्णा पूजा, सरस्वती पूजा और सत्यनारायण की पूजा भी होती है। तुम भी तो पूजा कर सकती हो, पूजा घर के काम कर सकती हो। पूजा के लिए बर्तन धोना, फूल सजा कर रखना, चंदन घिसना, घी डालकर दीपक जलाना, ये सब तो कर सकती हो, है ना?
मैं ये सब नहीं कर सकती। आप लोगों के हिसाब से मैं इस घर की नालायक बहू जो हूँ, है ना?
आर्या, इस घर में कोई मुझसे इस तरह से बात नहीं करता। आर्या, खुद केदार राय भी नहीं।
मैं करती हूँ।
तुम्हारी हिम्मत देखकर मुझे आश्चर्य हो रहा है। और तुम Sangeet की पत्नी बनना चाहती थी। वो कहते हैं ना, भगवान जो करते हैं वो अच्छे के लिए करते हैं। भगवान ने हमें बचा लिया।
ऐसी बात है तो हार चुरा कर आपने किसका भला किया? हाँ बताइए।
आर्या, ये क्या बेकार की बातें कर रही हो तुम?
सुना नहीं क्या आपने? वही खानदानी हार जो Jamuna ने उस दिन मुझे पहनाया था, याद आ रहा है आपको? याद करने की कोशिश कीजिए, याद आ जाएगा।
आर्या, अब तो तुम खुश हो ना? ये हार मैंने तुम्हें भीख में दे दिया।
क्या हुआ, याद आया? कभी ये हार आपके गले में हुआ करता था और कभी आपके सास के गले में हुआ करता था। उसी हार को आपने चुराया था। खुद के घर में खुद ही हार चुराया था।
जबान संभाल कर बात करो आर्या, जबान संभाल कर बात करो। तुम्हारी हिम्मत देखकर मैं हैरान हूं। तुम भूल रही हो कि तुम किससे बात कर रही हो।
भूली नहीं हूं, कुछ भी नहीं भूली हूं, लेकिन मुझे यकीन है कि वो हार आप ही ने चुराया है।
व्हाट? मैंने मैंने चुराया है? कैसे पता? तुम्हें कैसे पता कि हार मैंने चुराया है?
अगर आपने नहीं चुराया तो वो Jamuna ने चुराया होगा, नहीं तो गीत ने चुराया होगा या चाची जी ने, नहीं तो दादी माँ ने चुराया होगा।
आर्या, और एक शब्द कहा तो तुम्हें धक्के मार के बाहर निकाल दूंगी। तुम्हें पता भी है कि किसके सामने बात कर रही हो तुम?
रिश्ते में तो मैं इस घर की बहू हूँ। इस घर के बेटे ने मुझसे शादी की है और यहाँ मैं बेइज्जती करवाने नहीं आई हूँ। हाँ, क्या हालत है राय खानदान की, बस नाम बड़ा है, दर्शन छोटे। ऐसी हालत हो गई है इस खानदान की कि हार चुराना पड़ा। क्या हुआ बताइए, जवाब क्यों नहीं दे रही हैं? जवाब दीजिए।
माँ ने हार चुराया है, ये बात तुम्हारे दिमाग में आई भी कैसे? हाँ, तुम माँ पर इतना बड़ा इल्जाम कैसे लगा सकती हो? हाँ, और उससे भी बड़ी बात कि माँ अपना ही हार खुद क्यों चुराएंगी? बोलो।
वो हार इनका नहीं है, वो हार मेरा है। Jamuna ने वो हार अपने हाथों से मुझे उस दिन पहनाया था, समझ गई तुम? वो मेरा है। क्या हुआ बताइए ना, हार कहाँ है बोलिए? क्यों चुराया और कहाँ पर रखा है बताइए मुझे।
तुम्हारी इतनी हिम्मत आर्या, तुम्हारी इतनी हिम्मत!
गीत चुप करो, तुम उसके मुंह मत लगो, उससे जीत नहीं पाओगी। इसमें ना समझ है, ना शालीनता और ना ही संस्कार। ये एक असभ्य लड़की है, इस घर के लायक ही नहीं है।
कौन लायक है और कौन नालायक ये तो आज पता चल जाएगा। हार कहाँ छिपाया है बताइए मुझे, बताइए मुझे हार कहाँ है?
आपके चेहरे का उड़ा रंग साफ बता रहा है कि हार किसने चुराया है।
अलमारी से चोरी आप ही ने की है।
तुम ये सब क्या कह रही हो? क्या कह रही हो तुम ये सब? जिसके पास गहनों का भंडार है, जिनके अकाउंट में लाखों रुपए जिन्हें गिना भी नहीं जा सकता, गाड़ी, बंगला, जायदाद सब कुछ है, वो एक वो एक मामूली सा हार चुराएंगी?
हाँ चुराएंगी, क्योंकि वो खानदानी हार है।
वो हार जिसके गले में होगा उसकी अलग शान है, इसीलिए। और क्या, इन्होंने खुद का सम्मान खो दिया है, इन्हें अफसोस हो रहा था, इसीलिए वो हार चोरी कर लिया है।
आर्या, तुम तब से एक ही बात तोते की तरह रटे जा रही हो, चोरी की है, चोरी की है। किसने चोरी की है? Now tell me, किसने चोरी की है बताओ।
आप मेरे कमरे में आई थी, है ना? सबसे छिपके, है ना? इनकार मत करना आप, क्योंकि तीन तीन लोगों ने देखा है। तीन तीन लोगों ने, बड़ी बुआ जी, छाया दीदी और मेरे पति रॉकी ने। हार कहाँ है? कहाँ गया मेरा हार? चुरा कर कहाँ रखा है? जवाब दीजिए मुझे, बताइए हार कहाँ है मेरा, बताइए मुझे।
और एक शब्द कहा तो मैं तुम्हें यहाँ से बाहर निकाल दूंगी, इस घर से बाहर निकाल दूंगी।
<laughs> वाह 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 वाह, और कोई जवाब नहीं सूझ रहा ना? क्या कहेंगी अब, ये समझ नहीं आ रहा ना? और अच्छा बहाना मिल गया मुझे इस घर से बाहर निकालने के लिए। चोर, चोर हैं आप लोग, समझे? चोर।
आर्या, अभी अभी तुम्हें एक थप्पड़ लगाया था ना, दोबारा अगर एक जोरदार थप्पड़ मारूं तो कैसा लगेगा तुम्हें? तुम्हारे पति के साथ धक्के मारकर घर से निकाल दूं तो अच्छा लगेगा तुम्हें?
मुझे इस घर में रखो या बाहर निकाल दो, फर्क नहीं पड़ता। मैं तो चिल्ला चिल्ला कर कहूंगी कि इस घर की मालकिन अनुराधा राय चोर है।
नहीं नहीं, वो हार वो हार मैंने चुराया है।
ये तुम क्या कह रही हो Jamuna?
हाँ माँ, वो गहने मैंने चुराए हैं।
तू झूठ बोल रही है Jamuna, तूने चोरी नहीं की है।
आप ये सब क्या बोल रही हैं Jamuna भाभी? क्या कह रही हैं आप? क्यों गहने, भला आप क्यों गहने लेंगी, मुझे बताइए जरा।
मैंने कहा ना, मैंने कहा ना मैंने गहने चुराए हैं। मैंने गलती की है तो सजा भी मुझे मिलनी चाहिए।
Jamuna, Jamuna तुम झूठ क्यों बोल रही हो? तुम चोरी नहीं कर सकती, तुम किसी कीमत पर नहीं कर सकती। तुम समझ क्यों नहीं रही हो? आर्या तुम्हें तुम्हें फंसाने की कोशिश कर रही है, जाल बुन रही है, तुम्हारे खिलाफ साजिश कर रही है। तुम्हें याद नहीं, तुम्हें याद नहीं है किस तरह प्रशांत ने तुमसे बदला लेने के लिए तुम्हें चोर साबित करने की कोशिश की थी?
चोर की मां चिल्लाती बहुत है।
मुझे मालूम था भैया, मुझे मालूम था भैया, जो लोग सीधा साधा बनने की कोशिश करते हैं ना, उनके मन में कुछ और ही चलता है। अच्छा, कमाल की बात है भैया, जब से Jamuna इस घर में आई है ना, तब से इस घर में कुछ ना कुछ हादसा हो ही रहा है।
मैंने पैसे नहीं लिए। नहीं, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ।
अरे सभी ऐसा बोलते हैं, पकड़े जाने पर सभी ऐसा ही बोलते हैं। अच्छा तुम एक बात बताओ, तुमने आज तक कोई ऐसा चोर देखा है जो पकड़ा गया हो और उसने कहा कि मैंने चोरी ही नहीं की?
ये भी वही कर रही है। तुम तुम झूठ बोल रही हो, तुम चोरी नहीं कर सकती, तुम चोरी नहीं कर सकती, तुम ऐसा क्यों बोल रही हो?
इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है आपको बचाने के लिए, इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है। नहीं तो सबको ये बात पता चल जाएगी कि आपने हार किसको भेजा है, है ना माँ?
Jamuna, तूने अगर हार चुराया है तो वो कहाँ पर है, बोलो। हाँ, हार कहाँ पर है, जवाब दो मुझे। चोर,
आर्या,
आंखें दिखाकर बात मत करना, बिल्कुल आंखें मत दिखाना मुझे। इसने हार चोरी किया है। क्या हुआ, जवाब क्यों नहीं दे रही? हार कहाँ रखा है बताओ मुझे।
हो ही नहीं सकता, मुझे विश्वास नहीं है, मैं इस बात पर विश्वास नहीं कर सकती। प्लीज आप चुप मत रहिए, प्लीज आप बोलिए कि आपने हार नहीं लिया। Jamuna भाभी, मैं विश्वास नहीं करूंगी, कह दीजिए कि लड़की झूठी है। Jamuna भाभी आप बोलो प्लीज, आपने हार नहीं लिया है, बोलो।
नहीं, ये सच नहीं है। गहने मैंने ही लिए हैं।
ऐसा हो ही नहीं सकता, ये झूठ है, मैं विश्वास नहीं करूंगी इस बात पर।
हार कहाँ पर है?
हार मेरे पास ही है।
अगर हार तुम्हारे पास है तो उसे वापस कर दो।
पापा, आप ये क्या कह रहे हैं?
अगर हार इसके पास है तो चौबीस घंटे के अंदर उसे वापस करने के लिए कह दो। वह सम्मान है इस घर का, वह हार इस घर की बहू के गले की शोभा है।
क्या हुआ? यहाँ सबके सामने तूने अभी अभी माना कि तूने हार चुराया है। कहाँ है मेरा हार? हाँ बोल, चोर, कहाँ है मेरा हार? बोल। अगर तूने मेरा हार वापस नहीं किया ना Jamuna, तो ये लोग तेरे साथ क्या करेंगे नहीं पता, पर मैं तुझे धक्के मारकर इस घर से बाहर निकाल दूंगी Jamuna, और साथ ही एक थप्पड़ भी लगाऊंगी।
सुनो आर्या, जबान संभाल के बात करो, तुम किससे बात कर रही हो?
एक चोर से बात कर रही हूं मैं, एक चोर से जो अपने घर में खुद ही चोरी कर रही है और अभी महान बनकर बता रही है। क्यों? तब तूने क्यों मना किया था? बोल।
आर्या, मैं तुम्हें फिर से समझा रही हूँ, तुम मुझसे ठीक से बात किया करो, मुझसे इज्जत से बात किया करो।
नहीं करूंगी। तूने चोरी की है और तू एक चोर है, चोर चोर चोर।
मैं तुम्हारे कमरे में नहीं जाती और चोरी करना तो दूर की बात है। और एक बात ध्यान से सुनती जाओ कि जो चीज मैं दान कर देती हूँ वो चीज मैं कभी वापस नहीं लेती, कभी भी नहीं।
क्यों मिस्टर केदार राय, राय खानदान के मालिक, इसे क्या सजा देंगे बताइए? या फिर आर्या के लिए अलग सजा और Jamuna के लिए अलग? क्या हुआ, चुप क्यों हैं आप? बोलिए।
अगर चौबीस घंटे के अंदर वो हार वापस नहीं हुआ तो मैं तुझे इस घर से धक्के मार के निकाल दूंगा।
पापा,
मेरी इस बात को याद रखना Jamuna.
Jamuna भाभी,
वादा निभाएंगे ना आप? उम्मीद है आपकी बात की कीमत होगी।
अनु, तुमने सुना, Jamuna ने उस हार को चुराया है। उसने सभी के सामने खुद स्वीकार किया है। क्या उसने ये सही किया बोलो? तुम मुझसे कह देना कि वो हार वापस लौटा दे, वरना अंजाम बहुत बुरा होगा। मैं सोच भी नहीं सकता, मैं तो सोच भी नहीं सकता कि मेरे घर की बहू, जिसे मैंने जिसे मैंने अपने घर की बहू का सम्मान दिया, जिसे मैंने देवी का दर्जा दिया, उस Jamuna ने हार चुराया।
नहीं,
नहीं, उसने हार नहीं चुराया, उसने हार नहीं चुराया।
अनु, तुम ये कैसे कह सकती हो जबकि उसने खुद स्वीकार किया है?
हो सकता है, हो सकता है वो झूठ बोल रही हो। वो झूठ कह रही है।
झूठ कह रही है? पर वो झूठ क्यों बोलेगी अनुराधा? अरे आर्या तो तुम्हें ही चोर बना देती। वो लड़की है ही बदतमीज, बहुत बदमाश है वो। Jamuna से कह देना कि हर हाल में वो हार चौबीस घंटे के अंदर लौटा दे, नहीं तो तुम मुझे जानती ही हो, इस घर में Jamuna की निशानी भी नहीं रहने पाएगी। हाँ।
ये तुमने क्या किया Jamuna? क्यों किया? हे भगवान, मैं किस मुसीबत में फंस गई, किस आफत में पड़ गई। Please pick up the phone Tania, please phone उठाओ। मुसीबत में फंस गई हूं मैं, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है तानिया, फोन उठाओ प्लीज।
मैं नहीं मान सकता, मैं ये नहीं मान सकता Jamuna, मैं किसी भी कीमत पर नहीं मान सकता। अगर कोई हाथ में गीता लेकर गंगा नदी में खड़े होकर भी ये कहे तो मुझे विश्वास नहीं होगा कि Jamuna तुमने तुमने हार चुराया है। Jamuna सच क्या है? Jamuna बोलो, सच क्या है?
मैंने मैंने ही हार चुराया है।
Jamuna तुम तुम ये झूठ बोल रही हो। Jamuna तुम तुम झूठ क्यों बोल रही हो? तुम क्यों छुपा रही हो? तुमने तुमने मुझसे कभी झूठ नहीं बोला, तो फिर आज क्यों? ऐसी क्या मजबूरी है जो तुम मुझसे झूठ बोल रही हो? Jamuna मैंने कहा ना, मैं नहीं मान सकता। मेरी पत्नी Jamuna राय, जिसे मैं इतना प्यार करता हूं, जिसे मैं इतने दिनों से देखता आ रहा हूं, जिसका मैं दिल से सम्मान करता हूं, वो वो ऐसा काम कर सकती है? वो इतना नीचे गिर सकती है? मैं मैं इस बात को हरगिज नहीं मान सकता। क्या हुआ Jamuna? ऐसे चुप मत रहो, मुझे सच बताओ, जवाब दो।
जवाब देगी भी कैसे?
चोरी जो की है इसने। आज तक तो सुना था कि चोर की माँ चिल्लाती है, लेकिन आज देख रही हूँ चोर का पति भी चिल्ला रहा है।
आर्या, आर्या तमीज से बात करो, ये शरीफों का घर है। तुम क्या चाहती हो कि तुम जो ये ढिंडोरा पीट रही हो इसे सुनकर घर के नौकर, ड्राइवर सब लोग हमारा मजाक उड़ाए, हमारे पड़ोसी भी जान जाएं?
जानने दो, अरे उन्हें भी तो जानने दो। ओ, एक धोली की बेटी जिसे दो वक्त की रोटी भी नसीब नहीं थी, उसका चरित्र और क्या ही हो सकता है। इस तरह से क्या घूर रही हो मुझे? हाँ, चौबीस घंटे का वक्त दिया है तुम्हें केदार राय ने। तब तक अगर तुम हार लेकर वापस नहीं आई ना, तो वो तुम्हें इस घर से बाहर निकाल देंगे। और जहां तक मैं उन्हें जानती हूँ, वो तुम्हें इस घर में टिकने नहीं देंगे। समझ गई ना तुम? बाकी तो तुम्हारी मर्जी।